मानवता को शर्मसार करने वाला मामला SEMARIYA थाना क्षेत्र से प्रकाश में आया है, जहां अपने ननिहाल आई 4 वर्षीय मासूम के साथ पड़ोसी युवक ने दुष्कर्म का प्रयास किया है। दरअसल मामला रीवा जिले के SEMARIYA थाना क्षेत्र का है, जहां की पीड़िता के परिजनों की शिकायत पर महिला पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया है। घटना के संबंध में महिला थाना प्रभारी निशा मिश्रा ने बताया कि पीड़िता की मां सतना जिले के कोटर थाना क्षेत्र की है, जो विगत दिनों अपने मायके आई है। मासूम बच्ची अपनी मां के साथ सो रही थी। इसी दौरान पड़ोसी युवक राजेंद्र साकेत पहुंचा और आम खिलाने की बात कही और अपने साथ ले गया, जहां उसके साथ शारीरिक संबंध बनाने का प्रयास किया। मासूम की आवाज सुनकर आसपास के लोगों को जानकारी हुई तो आरोपी भाग निकला। पीड़िता ने पूरी घटना मां को बताई, जिसके बाद महिला थाने पहुंचकर शिकायत दर्ज कराई गई। आपको बता दें कि महिला अपराधों पर पुलिस प्रशासन रोक नहीं लगा पा रही है। इसकी मुख्य वजह यह है कि परिजन मासूम बच्चियों को किसी के भी भरोसे बाहर भेज देते हैं। आरोपियों के खिलाफ फास्ट कोर्ट में सुनवाई कर त्वरित कठोर सजा का ना मिलना भी अपराधों में रोक ना लगने का एक कारण है। चाहिए कि ऐसे मामलों में त्वरित चालान पेश कर फास्ट ट्रैक कोर्ट में सुनवाई की जाए, जिससे ऐसे दरिंदों के खिलाफ सख्त कार्यवाही हो और पुलिस प्रशासन पर इनका भय बना रहे। आइए आपको भी सुनाते हैं महिला थाना प्रभारी निशा मिश्रा ने क्या बताया।
मैडम, ये एक दुष्कर्म का मामला दर्ज हुआ है, क्या घटना घटा है पूरा?
ये थाना कोटर जिला सतना की रहने वाली एक फरियादिया है जो SEMARIYA क्षेत्र के अंतर्गत अपने मायके आई थी। तो एक माह से करीब अपने मायके में रुकी थी। तो इसकी 3 साल की बच्ची है, 3 वर्ष 8 माह। इसके पड़ोस में रहने वाला एक व्यक्ति है राजेंद्र साकेत। ये बच्ची को बुला के लेकर गया कि बेटा चलो आम खिलाते हैं, और घर से बच्ची को लेकर अपने कमरे में ले गया और उसके साथ गलत संबंध, गलत काम करने का उसने प्रयास किया है।
आरोपी मैडम गिरफ्तार हुआ?
क्या क्या नाम है आरोपी का?
आरोपी है राजेंद्र साकेत।
आरोपी गिरफ्तार हो गए मैडम?
हाँ, आरोपी की अभी अभी गिरफ्तारी कर ली गई।
ये क्या कह के लेके गया था बच्ची को?
इसने बच्ची अपनी माँ के पास ही लेटी हुई थी, तो बच्ची को बुलाया कि चलो बेटा आम खिलाते हैं, तो बच्ची दौड़कर इसके साथ चली गई गोदी में, और ये अपने जस्ट पड़ोस में ही इसका मकान है, तो ये अपने कमरे पर लेकर गया। थोड़ी देर बाद पीड़िता की माँ ने अपनी एक बहन को भेजा कि जाओ उसको बुला कर लाओ, अभी तक नहीं आई है। तो वो बुलाने गई, पीछे से माँ भी पहुंची, तो उसको दुष्कृत्य करने की हालत में इन लोगों ने उसको देखा, जिस पर पीड़िता ने आके थाने में रिपोर्ट।
क्या क्या धारा लगाई गई?
इसमें 376 और पॉक्सो एक्ट 5/6 पॉक्सो एक्ट।